Yes students, today we will start with the new unit that is unit 6 addition and subtraction of decimal numbers. Okay बेटा, आज हम क्या सीखेंगे? Addition and subtraction of decimal number. अभी तक आप डेसिमल नंबर में कंपैरिजन करते आए हैं, ठीक है। अब आपको ये भी पता है कि अनलाइक डेसिमल क्या होता है, लाइक डेसिमल क्या होता है, you know how to compare the decimals, ठीक है। उसकी एक्सपेंडेड फॉर्म भी आपको आ गई, उसका नंबर नेम भी आ गया समझ में। तो अब हम क्या करेंगे बेटा, एडिशन और सब्ट्रैक्शन, ये दोनों के दोनों ऑपरेशंस हमने डेसिमल नंबर पे यूज करने हैं, लगाने हैं। ओके, तो अगर हमारे पास एक क्वेश्चन आ जाए, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि thirty one point zero zero one, मैं क्या कर रही हूँ बेटा, एक एग्जाम्पल ले रही हूँ। मेरे पास थ्री डेसिमल नंबर हैं और इन तीनों डेसिमल नंबर को मैंने क्या करना है, ऐड, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है, चैप्टर का नाम क्या है, addition and subtraction of decimal number, यानी कि हम डेसिमल नंबर की एडिशन सीखेंगे इस चैप्टर में और इसकी सब्ट्रैक्शन सीखेंगे। ओके, जो नॉर्मल नंबर्स होते हैं, यानी कि जो नेचुरल नंबर्स होते हैं, उसकी तो एडिशन आपको आती है, सब्ट्रैक्शन भी आती है, लेकिन डेसिमल नंबर की एडिशन और सब्ट्रैक्शन हम इस चैप्टर में सीखेंगे। तो सबसे पहले बेटा हमने वर्कशीट वन के अकॉर्डिंग एडिशन सीखनी है। ओके, आपका जो वर्कशीट वन है उसमें एडिशन के क्वेश्चंस आएँगे। तो एडिशन को समझिएगा कैसे करेंगे एडिशन को। देखिए बेटा आपने क्या करना है, लिसन मी वेरी केयरफुली, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। सबसे पहले बेटा आपने पॉइंट्स लगाने हैं, जितने नंबर गिवन है उतने पॉइंट्स लगा लीजिए, ठीक है। थ्री नंबर्स है ना, वन टू और थ्री, थ्री नंबर्स है, आपने थ्री पॉइंट लगाने हैं। अब आपने क्या करना है, ये पॉइंट आपके फिक्स रहेंगे, यानी कि एक के नीचे एक पॉइंट आना चाहिए, ये एक ही लाइन में लगने चाहिए पॉइंट, ठीक है। ये लेफ्ट राइट नहीं करना, ये मिडल में ही लगेंगे, एक के नीचे एक। ओके स्टूडेंट, अब आपने क्या करना है बेटा, ये पॉइंट तो फिक्स हो गए, लेकिन एक नंबर को उठाएँगे और यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। पॉइंट की पोजीशन चेंज नहीं होएगी। ये देखिए मैं क्या करती हूँ, थर्टी वन, उसके बाद पॉइंट आ रहा है तो पॉइंट ये लगा हुआ है, उसके बाद क्या आए, क्या आएगा, जीरो जीरो वन, यही गिवन है क्वेश्चन में। तो इसी तरह से आपने ये वाला नंबर भी यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। पॉइंट से पॉइंट मैच करना चाहिए, तो पॉइंट को आप छेड़ेंगे नहीं, इसको यहीं रखेंगे और यहाँ लिख दिया थर्टीन। अब पॉइंट के बाद क्या आ रहा है, जीरो वन, तो यहाँ हमने लिख दिया जीरो वन।
ओके, अब उसके बाद ये थर्ड वाला नंबर है, इसको भी हम ऐसे ही लिख लेंगे। बेटा पॉइंट से पॉइंट मैच करना चाहिए। ओके, तो पॉइंट से पहले वाली जितनी डिजिट है वो हम लिखेंगे। ये आएगा one, this is three and this is one. Okay, और पॉइंट के बाद क्या आ रहा है यहाँ पे? वन आ रहा है, तो उसको हमने यहाँ लिख दिया। ओके बेटा, अरेंजमेंट समझ में आया आपको मैंने किस तरह से अरेंज किया है? पहले आपने डेसिमल लगाना है, फिर नंबर को लिखना है। ओके, ये डेसिमल की पोजीशन चेंज नहीं होगी, ठीक है, ये फिक्स रहेगी और जो नंबर्स आपको गिवन है, डिजिट्स गिवन है, वो आपने एज it is लगानी है। अगर यहाँ पे पॉइंट से पहले टू डिजिट है तो आप टू ही लगाएँगे, पॉइंट के बाद थ्री है तो आप थ्री लगाएँगे। इसी तरह से यहाँ पे टू डिजिट थी पॉइंट से पहले आपने लगा दी और पॉइंट के बाद भी टू डिजिट थी वो आपने लगा दी। ओके, यहाँ पे पॉइंट से पहले थ्री डिजिट्स थी वो हमने यहाँ लगा दी और पॉइंट के बाद वन डिजिट है वो हमने यहाँ पे लगा दी। अब क्या करेंगे बेटा, एडिशन करेंगे और उससे पहले जो ये खाली स्पेस है इसको फिल कर देंगे। मैंने आपको बताया था डेसिमल के बाद आपने थ्री डिजिट्स लेनी है, ठीक है। थ्री डिजिट्स को हम एज्यूम करते हैं तो ऊपर वाले नंबर में तो थ्री डिजिट प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ पर थ्री डिजिट नहीं है, हम इसको जीरो लगाकर थ्री डिजिट बना लेंगे। ओके, और यहाँ पर भी हमने जीरो जीरो ऐड कर दी। अब यहाँ पर भी थ्री डिजिट है तो यहाँ पर आप जीरो लगा दीजिए। बेटा लेफ्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता, डिजिट टू हो या थ्री हो, लेकिन राइट साइड में यानी कि डेसिमल के बाद तो आपकी थ्री ही डिजिट होनी चाहिए, ठीक है ना, थ्री डिजिट ही होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे वन था, थ्री डिजिट नंबर था, इसीलिए हमने अपनी एडिशन को स्मूथ करने के लिए, यानी कि कोई मिस्टेक ना हो, इसलिए हमने इन प्लेसेस को जीरो से फिल कर दिया। तभी मैंने इसको रेड से दिखाया है ताकि आपको पता चले ये वाली स्पेस जो थी वो खाली थी और हमने इसको फिल कर दी। Now one plus zero plus zero we get one. अब यहाँ पर भी जीरो जीरो की तो कोई वैल्यू नहीं है, वन का वन आ जाएगा और यहाँ पर भी zero plus zero plus one we get one point. Okay, one plus three we get four, four plus one we get five. Now three plus one we get four, four plus three we get seven. Okay बेटा, नाउ अब zero plus zero plus one one, तो ये आपकी एडिशन हो गई। ठीक है बेटा, समझ में आ रही है बात? इसी तरह से आपके क्वेश्चंस होंगे। ये देखिए वर्कशीट वन में इसी तरह से आपने क्वेश्चंस करने हैं। मैं आपको दिखा रही हूं, ये देखिए इस तरह से आप करेंगे। क्वेश्चन आपको ऐसे गिवन होगा, इस तरह से आपने अरेंज करना है। यहाँ पे जो मैंने रेड कलर से जीरो लगाई है ये मैंने खुद लगाई है। कहने का मतलब क्या है बेटा, क्वेश्चन में गिवन नहीं था कुछ भी, ये स्पेस खाली थी। आपको दिखाने के लिए मैंने रेड से इसको दिखाया है कि ये देखिए इस तरह से स्पेस को फिल करना है। ठीक है, ये देखिए हर क्वेश्चन में ये अभी अभी मैंने जो आपको क्वेश्चन करवाया था एफ़ पार्ट। ओके स्टूडेंट, बेटा क्वेश्चन नंबर टू है ये वर्कशीट वन का, ये आपने नोटबुक में करना है और ई एफ़ जी एच यही चार पार्ट करने हैं, ठीक है। इसके अलावा जो A B C D part है वो आप नहीं करेंगे, वो मैं स्किप करवा रही हूँ। अगर आप करना चाहते हैं तो रफ नोटबुक में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, अदरवाइज फेयर में आपने ये चार क्वेश्चंस ही लिखने हैं। ओके, अब आप क्वेश्चन नंबर वन पे आइए।